हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, learning platform visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये श्रृंखला मैं शुरू करने जा रही हूँ। इसमें जो नया परीक्षा की तरह में जो पूछा जा रहा है, सिर्फ चित्र का नाम नहीं पूछा जाता, बल्कि उसके बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं। किस मुद्रा में है वो चित्र, कितनी आकृतियाँ हैं, क्या रंग हैं, मतलब कुछ भी आ सकता है। और ज़रूरी नहीं है ये प्रश्न ऑनलाइन वाले एग्ज़ाम में पूछे जाएं, ऑफलाइन में भी आजकल ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जिसमें चित्र देखकर पूछ लेते हैं कि इसमें किस तरह की आकृतियां हैं, कितनी मानव आकृतियां हैं या कितना पशु का चित्रण है, तो कुछ भी पूछा जा सकता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखकर ये श्रृंखला मैं शुरू कर रही हूँ। आई होप ये आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे इस श्रृंखला के वीडियो।
दिया गया चित्र है पद्मपाणि बोधिसत्व, जो कि है अजंता की गुफा संख्या एक में, जिसका समय काल है पांचवी से छठवीं शताब्दी के मध्य। पद्मपाणि बोधिसत्व में बौद्ध अपने हाथ में नीला कमल धारण किए हुए हैं। इनके हाथ में है नीला कमल और इनकी जो मुद्रा है वो त्रिभंग है। तीन टर्न है इसमें, इसको इसलिए कहा जाता है त्रिभंग मुद्रा। और इसमें इनकी दोनों बाहें जुड़ी हुई हैं। और ये एक म्यूरल painting है पद्मपाणि बोधिसत्व, जो कि है अजंता गुफा संख्या एक में। ये चित्र है डांसिंग गर्ल मूर्ति शिल्प का, जिसे 1926 में मोहनजोदड़ो से प्राप्त किया गया था। ये प्रतिमा ब्रॉन्ज यानी कि कांसे में निर्मित है, जिसका आकार है दस दशमलव पाँच गुणा पाँच सेंटीमीटर यानी कि चार दशमलव एक गुणा दो इंच। इसके खोजकर्ता है अर्नेस्ट मैके, जिन्होंने इसे 1926 में मोहनजोदड़ो से खोजा था और वर्तमान में यह मूर्ति शिल्प राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। इसमें नर्तकी अपने दोनों हाथों में चूड़ी पहनी हुई है और बाएं हाथ में जो चूड़ियां हैं लगभग 24-25 चूड़ियां पहनी हुई है और दाएं हाथ में ये चार चूड़ी पहनी हुई है और दाएं हाथ को इसने कमर पे रखा हुआ है और इसने गले में एक पेंडल पहना हुआ है, नेकलेस। इस नेकलेस में तीन पेंडल हैं और यह है नर्तकी यानी कि डांसिंग गर्ल की प्रतिमा जो प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से।
ये चित्र है दारा शिकोह की बारात का, जिसे 1740 में हाजी मदनी द्वारा बनाया गया था। दारा शिकोह की बारात का चित्र ये बना है टेम्परा माध्यम में कागज़ पर। दारा शिकोह जो थे वो थे शाहजहां के पुत्र और औरंगज़ेब के भाई, जिनकी औरंगज़ेब ने हत्या करवा दी थी। ये उनकी बारात का चित्रण है 1740 में हाजी मदनी द्वारा। ये मूर्ति शिल्प है नेशनल एम्बलम, जिसे कि सारनाथ से प्राप्त किया गया था। इसमें चार शेर बने हुए हैं, चार दिशाओं के सूचक हैं जो, और ये बताते हैं पावर, करेज, कॉन्फिडेंस और प्राइड। इस नेशनल एम्बलम यानी सारनाथ का जो सिंह स्तंभ है, इसका समय काल है 280 बीसी लगभग, और ये मौर्यकालीन है। इसमें नीचे की तरफ़ बना हुआ है कमल, उल्टा कमल बना हुआ है, और उसके ऊपर बना हुआ है बीच में अशोक चक्र, और चार हैं इसमें पशु आकृतियाँ, जो कि है घोड़ा, बैल, हाथी और शेर। ये चार आकृतियाँ बनी हुई हैं और बीच में बना है अशोक चक्र, नेशनल एम्बलम, जिसे कि 26 जनवरी 1950 में हमारा नेशनल एम्बलम घोषित किया गया था। ये चित्र है चौगान प्लेयर का, जो कि राजस्थानी शैली का चित्र है और इसके कलाकार थे दाना। दाना द्वारा बनाया गया चित्र है चौगान प्लेयर, जो वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है और इसका समय काल है लगभग 18वीं शताब्दी, जिसमें बनी हुई हैं छह महिला आकृतियाँ। दो आकृतियाँ जो ऊपर की तरफ़ हैं वो हैं राजकुमारियों की, ये दो आकृतियाँ राजकुमारियों की हैं और चार जो हैं नीचे की आकृतियाँ ये उनकी चार दासियाँ हैं। यानी कि टोटल हैं इसमें छह घोड़े और छह महिला आकृतियाँ। और ये है चौगान प्लेयर दाना द्वारा बनाया गया चित्र।